Hello everyone, welcome back to our channel. Hello friends, मैं स्वागत करती हूँ आपका cooking passion चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ kadhi pakora की recipe शेयर करूँगी। फ्रेंड्स, कढ़ी हमारे देश में सब कहीं बनाई जाती है और हर जगह अलग अलग तरीके से बनाई जाती है। Kerala style, Punjabi style, Marwari style, Sindhi style. तो फ्रेंड्स, आज मैं स्टाइल की बात नहीं करूँगी कि मैं किस स्टाइल में बनाऊँगी। मैं कुछ बेसिक टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूँगी जिससे आप ये kadhi pakora बनाएंगे तो परफेक्ट ही बने। तो फ्रेंड्स, ऐसी recipe देखनी है तो मेरे चैनल पर नहीं हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे मेरे न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फटाक से मिल जाए। और recipe अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना प्लीज़ फ्रेंड्स। और वीडियो को बिना स्किप के पूरा वॉच करना जिससे कुछ भी मिस ना हो। आप recipe बनाए तो परफेक्ट ही बने। और बनाना अगर आपको अच्छी लगे तो मुझे अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। चलिए बिना देर के recipe बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने छान कर हाफ कटोरी बेसन लिया है, इससे हम घोल बनाएंगे। और एक कप से मैं इस पकौड़ी के लिए मैंने निकाला है, एक कप से पकौड़ी बनाऊंगी। और मैंने पौन कप खट्टा दही लिया है, इसलिए मैंने पूरा एक कप नहीं लिया है। खट्टा दही कम क्वांटिटी में यूज़ करें। एक मीडियम साइज़ प्याज जिसे बारीक कट करके ले लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया, थोड़ी सी कसूरी मेथी, इसको भी दो जगह डिवाइड करके यूज करूंगी। स्वाद अनुसार नमक, नमक अपने स्वाद अनुसार ही रखें। हाफ टी स्पून जीरा साबुत, हाफ टी स्पून मेथी दाना, ये वन टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, टू टीस्पून तीखी लाल मिर्च। फ्रेंड्स, हम थोड़ी चटपटी बनाएंगे। वन टीस्पून धनिया पाउडर, टू टीस्पून हल्दी पाउडर, ये थोड़ा सा हींग लिया क्योंकि हम बेसन से बना रहे हैं तो हींग का यूज ज़रूर करें फ्रेंड्स। और ये थोड़ा सा साबुत धनिया लिया, उसे उसे क्रश कर लिया है। हाफ टी स्पून सरसों के दाने, ये बेकिंग सोडा लिया है थोड़ा सा, थोड़ा सा हींग, इसको हम लास्ट में तड़का में डालेंगे। और ये मैंने एक हरी मिर्च से बारीक कट करके ले लिया है। एक इंच अदरक का टुकड़ा, उसे भी मैंने बारीक ग्रेट करके ले लिया है। इसे दो जगह डिवाइड करके यूज़ करूँगी। और थोड़ा सा अजवाइन हाफ टी स्पून जितना, इसको पकौड़े के घोल में हम डालेंगे। और दो लाल मिर्च, थोड़े से करी पत्ता, एक हरी मिर्च से लंबे पीसेस में कट करके ले लिया है। अब एक बाउल में बेसन को डाल लेंगे। फ्रेंड्स, हम पहले पकौड़े बनाएंगे। इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, थोड़ा सा हींग, अजवाइन, हाफ टी स्पून नमक, क्रश किया हुआ अदरक, थोड़ी सी कसूरी मेथी, कटी हुई हरी मिर्च, और इसको मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, हम थोड़ा पानी डालकर पहले इसको मिक्स करेंगे, एक साथ पानी को नहीं डालेंगे। और फ्रेंड्स, हम बहुत ज़्यादा पतला घोल नहीं रखेंगे। अब आते हैं हम आपको टिप्स पे जो मैंने बोला था, जैसे लोग ज़्यादातर बहुत पतला घोल बना लेते हैं और फिर उससे पकौड़ियाँ बनाती तो वो टेढ़ी मेढ़ी शेप में भी बनती हैं और उसमें वो टेक्सचर नहीं आता। देखिए, अब हम एक ही डायरेक्शन में इसको फेंटेंगे जब तक ये फ्लफी नहीं हो जाएगा।
और चार से पाँच मिनट मैंने फेंट लिया। अब देखते हैं, आपको ड्रॉप डाल कर दिखाते हैं पानी में। देखिए ऊपर फ्लोट हो रहा है तो समझिए परफेक्ट है। अब इसमें हम एक पिंच बेकिंग सोडा को डाल लेंगे। कटे हुए प्याज को, प्याज और धनिया को बाद में ही मिक्स करें, पहले फेंट लिया। मैंने गैस पर कढ़ाई को रख लिया, गैस फ्लेम को हाई रखा, उसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला। फ्रेंड्स अब मैं ये भी बताऊँगी ऑयल को भी थोड़ा ही डालें जब भी पकौड़ियों को बनाएं, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ना डालें। जब हम पकौड़ियों को डालते हैं बहुत ज़्यादा ऑयल में तो वो ऊपर ही फ्लोट होती है, तो उनका शेप भी बिगड़ता है और अच्छे से वो शेप नहीं ले पाती, इसीलिए ऑयल की क्वांटिटी को कम ही रखें और ठीक ठाक गर्म होने पे ही डालें। बहुत ज़्यादा हाई गर्म भी ना रखें और बहुत ज़्यादा कम गर्म पे भी ना डालें, नहीं तो पकौड़ियाँ फूलेंगी नहीं। देखिए मैंने डाल लिया है। अब इनको हाई टू मीडियम पे ही हम फ्राई करेंगे। देखिए अब इनको दूसरे साइड पलट देंगे और बहुत ज़्यादा हम इनको डार्क फ्राई नहीं करेंगे, जैसे हम वैसे पकौड़ियाँ बनाते हैं खाने के लिए तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी होने तक फ्राई करते हैं। देखिए ऐसे फ्राई किया है, क्योंकि हम किसी चीज़ में उसको डालते हैं पकौड़ों को तो बहुत ज़्यादा डार्क फ्राई होने पे वो हार्ड हो जाते हैं। अब एक ग्राइंडर जार में हम मैंने दही को डाल लिया है। अब इसमें बेसन को डाल देंगे, लाल मिर्च को डाल देंगे, हल्दी पाउडर को और धनिया पाउडर को। फ्रेंड्स हम वैसे मथनी से या मिक्सचर से भी लोग इसको मिक्स करते हैं, बट वो परफेक्ट तरीके से नहीं फिटता है, तो कढ़ी में हमारे वो टेक्सचर नहीं आ पाता। इसलिए मैं बोलूँगी कि आप जब भी इसको मिक्स करें ग्राइंडिंग जार में ही मिक्स करें। देखिए अब मैं एक कप पानी को मैंने डाला है, ये दूसरा कप। फ्रेंड्स अभी बताएंगे हम मेजर भी आपको क्यों मैंने बताया ये दो कप डाला है। देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है। इस कटोरी से मैंने हाफ कप बेसन लिया था ना फ्रेंड्स, तो हमें दस गुना पानी डालना होता है जितना बेसन से आप बना रहे हो। ये कटोरी और कप का मेजर सेम ही है, तो मैंने दो कप पहले डाला था, अब तीन कटोरी और डालेंगे तो दस गुना पानी हो गया, क्योंकि हाफ कटोरी बेसन था। ये देखिए इस कप का और उस कटोरी का मेजर सेम ही है। तीन अभी डाला मैंने, दो कप पहले ही डाला था ग्राइंड करने में, बहुत ज़्यादा उसमें नहीं डाला, नहीं बाहर आ जाता। अब इसी में वो उस घोल को भी हम मिक्स कर लेंगे। अब मैंने कढ़ाई को रख लिया है गैस पर, फिर से ऑन करके गैस फ्लेम को हाई रखा है। इसमें मैंने वन टेबल स्पून इतना ऑयल को डाल दिया। आप कोई सा भी ऑयल यूज कर सकते हैं। गर्म होते ही इसमें हींग को डाल देंगे, राई के दाने को डाल देंगे, साबुत धनिया को, करी पत्ता, हरी मिर्च को भी डाल दिया है, मेथी दाना। उसके क्रैकल होते ही अब घोल को डाल देंगे और इसको कवर करके हाई टू मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट बाद हम इसको खोलेंगे। ये देखिए घोल हमारा अच्छे से गर्म हो गया। अब इसमें हम नमक को डालेंगे, कसूरी मेथी को भी डाल देंगे। फ्रेंड्स इस तरह बनाकर अब एक बार ट्राई करिएगा सारे टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करके, फिर आप मुझे बताइएगा कि आपकी कढ़ी कैसी बनी है, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब इसको मिक्स कर लेंगे।
और बहुत ज़्यादा खट्टी दही का यूज़ करें तो हाफ़ क्वांटिटी में ही रखें। इसको कवर करके फिर हम तीन से चार मिनट पकाएँगे। देखिए, कढ़ी हमारी अच्छे से बॉयल हो गई। अब इसमें हम पकौड़ों को डाल देंगे। अब इसको कवर करके अभी थोड़ा और पकाएँगे दो से तीन मिनट। फ्रेंड्स, हमें मैक्सिमम दस से बारह मिनट लग जाते हैं। देखिए, कढ़ी हमारी रेडी हो गई। थोड़ा सा हरा धनिया इसके ऊपर से डाल देंगे। गैस को ऑफ़ कर दिया मैंने। अब इसके लिए हम तड़का बनाएँगे। देखिए, मैंने ऑयल गरम कर लिया हाफ़ टेबल स्पून जितना। इसमें जीरा को डाल देंगे, हींग को डाल देंगे, लाल मिर्च को तोड़कर डाल देंगे, करी पत्ता को डाल देंगे। अब काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को डाल देंगे और इसको मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल में ना डालें काश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा टेम्परेचर डाउन होने पे डालें, नहीं जल जाएगा। अब इसके ऊपर से तड़का को डाल देंगे। और फ्रेंड्स, अभी आपको बाउल में निकाल कर हम दिखाएँ कितना डिलीशियस लगेगी। देखिए कितनी डिलीशियस लग रही है, मैंने मिक्स कर दिया है तड़के को। ये देखिए मैंने बाउल में निकाल लिया है फ्रेंड्स। आप इसको रोटी के साथ, राइस के साथ, किसी के भी साथ खा सकते हैं, बहुत ही डिलीशियस लगती है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, मैंने बताया आपको, अगर आपका दही खट्टा ना हो तो आप उसे फ्रिज में ना रखें, उसे रूम टेम्परेचर में बाहर ही रख दें तो वो खट्टा हो जाएगा, अपना टेम्परेचर ले लेगा हीट पे आते ही, गर्म पाते ही। और आपको कट करके दिखाती हूँ कि कितनी सॉफ्ट है ये हमारी पकौड़े जो मैंने बनाए हैं कढ़ी के, ये देखिए। और आपको इसके अंदर का टेक्सचर दिखाती हूँ। ये जालीदार टेक्सचर जब होता है पकौड़ों के अंदर तो समझिए वो परफेक्ट है, बहुत ही सुपर सॉफ्ट लगते हैं अगर आप उसके अंदर जाली जैसा टेक्सचर होता है। ये देखिए। और आप जब भी बनाएं तो आप मेजर का भी ध्यान रखें। खट्टा दही हो तो हाफ क्वांटिटी में रखें, अगर खट्टा ना हो तो उसकी डबल क्वांटिटी में दही का यूज़ करें। और recipe अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना please friends. Thanks for watching my video. Love you to family.